जय हिंद दोस्तों, Free knowledge चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इंडियन आर्मी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। इंडियन आर्मी ने एक सीधी भर्ती का आयोजन किया हुआ है दोस्तों, जिसमें कोई भी exam नहीं होगा। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इसमें कोई exam नहीं होगा दोस्तों। यह एक सीधी भर्ती है और यह पूरे ऑल ओवर इंडिया के लिए है दोस्तों। इससे भारत के किसी भी डिस्ट्रिक्ट के विद्यार्थी इस वैकेंसी को भर सकते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों, अब हम आगे बात करते हैं। दोस्तों यहाँ यहाँ दिया हुआ है Indian army T S entry 2020। हाँ दोस्तों, सही सुना, यह वैकेंसी अभी आई हुई है दोस्तों। यह वैकेंसी हर हर एक साल निकलती है दोस्तों, जैसे इस साल भी आई हुई है दोस्तों। आगे हम बात करें रिक्वायरमेंट ऑर्गेनाइजेशंस इंडियन आर्मी। दोस्तों इसे इंडियन आर्मी ने ही ऑर्गेनाइज़ किया है। यह जेड आर ओ या ए आर ओ की तरफ से यह वैकेंसी नहीं आई हुई है, इसको पर्सनल इंडियन आर्मी की तरफ से ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है दोस्तों। आगे हम बात करें शॉर्ट इन्फॉर्मेशन की, तो दो, दोस्तों यहाँ दिया हुआ applications are invite from unmarried male. दोस्तों इसको ओनली अनमेरिड मेल ही भर सकते हैं, इस वैकेंसियों को मैरिड मेल नहीं भर सकते दोस्तों। आगे दिया हुआ कैंडिडेट्स who है पास ट्वेल्थ एग्जामिनेशन। दोस्तों इसको इस फॉर्म को भरने के लिए ट्वेल्थ पास होना बहुत ज़रूरी है और उसके साथ विद्यार्थी को फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स ट्वेल्थ में होना बहुत अनिवार्य है दोस्तों। इसको ट्वेल्थ exam ट्वेल्थ पास किए हुए बच्चों जो कि पीसीएम ग्रुप लिए हुए हैं, सिर्फ वही स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं दोस्तों। आइए हम नीचे बात करते हैं दोस्तों। हम पोस्ट की बात करें तो इसमें ओनली नब्बे पोस्ट हैं, नब्बे पोस्ट है दोस्तों। नीचे दिया हुआ नीचे दिया हुआ है permanent commission in the army army in the rank of lieutenant. दोस्तों इसमें रैंक वाइज सिलेक्शन होता है दोस्तों, और इसमें बड़े पद के लिए ही वैकेंसी आती है दोस्तों। इसके लिए इसमें कम पोस्ट दी हुई होती है, क्योंकि दोस्तों इसमें बड़े बड़े रैंक के exam exam होते हैं दोस्तों इसमें, इसलिए इसकी कम वैकेंसियाँ ही आती है दोस्तों। मैं बात करूं तो ये वैकेंसी दोस्तों ऑनलाइन निकली हुई है, ऑफलाइन नहीं है दोस्तों। आप ऑनलाइन जाके इसका पता लगा सकते हो और अपने मोबाइल पे ही देख सकते हो दोस्तों। अब मैं बात करूँ who can apply की, तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया ये पूरे ओवर ओवरऑल इंडिया के लिए है। यहाँ यहाँ दिया हुआ है all India eligible male candidates can apply. तो दोस्तों इसको ओनली मेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और ये ऑल ओवर इंडिया के लिए है दोस्तों। दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ आपकी एज लिमिट की, तो दोस्तों इसको ओनली साढ़े सोलह ईयर से साढ़े उन्नीस तक के स्टूडेंट बस इसके लिए एलिजिबल है दोस्तों। और वो भी दोस्तों उसके लिए एक शर्त है कि वह स्टूडेंट 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2004 के बीच में हो, उसकी डेट ऑफ बर्थ इसके इसके बीच में हो दोस्तों, सिर्फ वही स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है दोस्तों। अब मैं आगे बात करूं दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन में इसमें दिया हुआ है दोस्तों only those candidate who have pass twelfth examination. दोस्तों वह विद्यार्थी ट्वेल्थ पास किया हुआ हो और दोस्तों उसके साथ minimum aggregate seventy percent marks physics chemistry and mathematics. दोस्तों वह ट्वेल्थ पास किया हो और उसका seventy percent marks physics chemistry maths में होना चाहिए, तभी वह दोस्तों इस फॉर्म को भर सकता है। दोस्तों आगे मैं बात करूँ सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस में पहले नंबर पे शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ एप्लीकेशन। तो दोस्तों पहले आपकी मेरिट लिस्ट आएगी। मेरिट लिस्ट आने के बाद दोस्तों आपका एसएसबी होगा जो कि एक इंटरव्यू होता है, और इंटरव्यू के बाद आपकी मेडिकल एग्जामिनेशन, मतलब दोस्तों आपकी फिटनेस या मेडिकल टेस्ट होगा। आगे मैं बात करूँ दोस्तों इम्पोर्टेंट डेट्स, तो दोस्तों ये वैकेंसी निकली हुई है 10 अगस्त को और इसकी लास्ट डेट है दोस्तों 9 अगस्त को। दोस्तों आपके पास टाइम है, अभी आप इस वैकेंसी को भर सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको बता दूं कि यह वैकेंसी कोई फेक वैकेंसी नहीं है दोस्तों, इसको खुद इंडियन आर्मी की तरफ से निकाला हुआ है दोस्तों। ये देखो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये देखिए दोस्तों यहाँ दिया हुआ है दोस्तों Indian army permanent commission twelfth technical entry SIMS course 43। दोस्तों इसको खुद इंडियन आर्मी की तरफ से परमानेंट कमीशन की ओर से निकाला गया है दोस्तों। आप ये देखिए दोस्तों, और आपको मैं बता दूं दोस्तों ये कोई फेक फेक वैकेंसी नहीं है। ये देखिए आप इस पर भी जाके इसका पता लगा सकते हो W W dot join Indian army dot nic dot in पर दोस्तों। दोस्तों 90 पोस्ट है जैसे कि मैंने आपको बताया। दोस्तों ये सीधी भर्ती है, इसमें कोई दोस्तों आपका पेपर नहीं होगा, कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, कोई ग्राउंड नहीं होगा, कोई फिजिकल नहीं होगा, आपकी सीधी भर्ती है दोस्तों। और आपको मैं बता दूं दोस्तों कि इसके लिए क्या इसके डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे दोस्तों आपको, तो मैं बता दूं सबसे फर्स्ट पे होता है टेंथ टेंथ की सर्टिफिकेट मार्कशीट लगेगी, और दूसरे नंबर पे ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी, और तीसरे नंबर पे है आईडी प्रूफ इन ओरिजिनल। दोस्तों जैसे कि आपके आधार कार्ड हो और, और आपकी आईडी प्रूफ हो, वोटर आईडी कार्ड हो, ये आपको लगेंगे दोस्तों। दोस्तों ये कोई फेक नोटिफिकेशन नहीं है, ये ओरिजिनल नोटिफिकेशन दोस्तों। तो आप जाइए और इस फॉर्म को भरिए दोस्तों। दोस्तों ये मेरा चैनल Free knowledge है, मैंने अभी इस चैनल को बनाया हूँ दोस्तों। यदि आप चाहते हो कि मैं ऐसी जॉब अलर्ट की न्यूज़ आपको देते रहूँ तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सपोर्ट करिए दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करिए। जय हिंद दोस्तों।